एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का इन दे सीरीज जहां पे हम नए आटोमोबील कॉंसेट्स को जानते हैं और समझते हैं आज हम बात करने वाले हैं गाड़ी के वील बेस के बारे में वील बेस गार के मेजरमेंट का एक एहम पहलू है आज हम जानेंगे इसका मतलब क्या होता है इसको मेजर कैसे करते हैं और एक गाड़ी के उपर वील बेस का क्या प्रभाव पड़ता है तो चलिए शुरू करते हैं वील बेस गाड़ी के आगे के पहिये और पीछे के पहिये की बीच की दूरी को कहा जाता है जो कि दोनों साइड्स में सेम होगी विडियो में दिखाये गए पिक्चर के माध्यम से आपको एक क्लियर हो जाएगा कि वील बेस एक्चुली में गाड़ी का कौन सम मेजरमेंट है इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर वील बेस को जेनरली मिलिमीटर्स में नापा जाता है आईए अब ये जान लेते हैं कि वील बेस का कार के उपर क्या प्रभाव पड़ेगा देखिए वील बेस के ज़ादा या कम होने से गाड़ी पे तीन मुख्य प्रभाव पड़ते हैं पहला स्टेबिलिटी एक गाड़ी जिसकी वील बेस ज़ादा होगी उसकी स्टेबिलिटी बेटर होगी वो सड़क पे और ज़ादा संतुरन के साथ चलेगी जिस गाड़ी की wheelbase कम हो जाएगा उसके अंदर टॉपल करने का, skid करने का चांज जदा बढ़ जाता है Second is, गाड़ी को काटना या फिर मोडना किसी भी गाड़ी जिसके अंदर wheelbase जदा होगा, उसको मोडना या फिर काटना, इधर उधर घुमाना थोड़ा मुश्किल होता है अगर wheelbase कम होता है, तो गाड़ी को असानी से कहीं से भी काट लिया जा सकता है Third is, overall interior space जिस गाड़ी का wheelbase जदा होगा, उसके अंदर obviously बैटने की जगह जदा होगी क्योंकि वहाँ पे केविन एरिया जदा होगा तो अगर गाड़ी का wheelbase बढ़ा दिया जाए, तो उसके अंदर की roominess यानि की जगह बढ़ जाती है और यातरी आराम से comfortably travel कर सकते हैं तो दोस्तों wheelbase के बारे में आज इतना ही, hope you like the video सीखते रहिए, सिखाते रहिए, अपना समय देने के लिए शुकरिया, thank you for listening patiently, take care